श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव शंभु। इस चैनल में हम आपको श्री गुरु जी प्रदीप मिश्रा जी द्वारा बताए गए उपायों को बताते हैं, जो कि शिव उपाय हैं, शिव पुराण के उपाय हैं, जिनको करने से हमें सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है और हमें हमारे दुखों से मुक्ति प्राप्त होती है। कल है यानी कि 26 फरवरी, दिन है यानी कि शिव सोमवार का, और फाल्गुन माह का यह पहला सोमवार है। जैसा कि आप सभी को पता है कि फाल्गुन माह बहुत ही विशेष माह है, कि इस माह में वर्ष भर में आने वाली महाशिवरात्रि का विशेष पर्व भी रहता है। वर्ष में केवल एक ही बार महाशिवरात्रि का पर्व आता है। महाशिवरात्रि के दिन आप गुरु जी के बताए गए सभी उपाय कर सकते हैं। शिवरात्रि के दिन आप प्रदोष, सोमवार और मासिक शिवरात्रि के अन्य तिथियों में पड़ने वाले विशेष उपाय भी कर सकते हैं। अन्य तिथियों में भी करने वाले उपाय आप मासिक शिवरात्रि में भी जो किए जाते हैं उपाय और अन्य तिथियों में भी जो उपाय किए जाते हैं तो वह आप महाशिवरात्रि के अवसर पर महाशिवरात्रि के दिन कर सकते हैं और विशेष ज़्यादा से ज़्यादा लाभ भी प्राप्त कर सकते हैं।
फाल्गुन मास शुरू हो
चुका है और फाल्गुन मास के पहले सोमवार में किए जाने विशेष उपाय के बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं, जो कि पहले सोमवार को आप कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा लाभ प्राप्त कर सकते हैं। कल सोमवार को यानी कि दो उपाय, नए उपाय हैं बिल्कुल जो हम आपको बताएँगे, वह इस प्रकार हैं। पहला उपाय बिल्कुल नया उपाय है जो कि हाल ही में पूर्ण शिव महापुराण कथा में गुरुजी श्री प्रदीप मिश्रा जी ने स्वयं बताया था। यह उपाय सात जगह बेलपत्र अर्पित करने वाला और पांच जगह जल अर्पित करने वाला अर्पित करने वाला विशेष धन प्राप्ति उपाय है। कल के दिन यह विशेष उपाय करने से गुरुजी ने कहा कि आपके जीवन में आर्थिक स्थिति जो है मजबूत होती है और धन संपदा का भी भंडार भर जाते हैं और धन लक्ष्मी का भी आगमन शुरू हो जाता है और रास्ते आपके जो है खुल जाते हैं, जीवन से कष्ट बिल्कुल दूर हो जाते हैं। गुरु जी के बताया गया यह उपाय बिल्कुल नया उपाय है, कर लीजिएगा दोस्तों। कल के दिन सोमवार के दिन आप यह अचूक उपाय करके ज़्यादा से ज़्यादा फल प्राप्त कर सकते हैं। दूसरा उपाय यह है कि 108 चंदन की बिंदी लगाने वाला, बेलपत्री पर लगाने वाला यह महा उपाय है जो कि मनोकामना पूर्ति उपाय है। 108 चंदन की बिंदी आपको बेलपत्र में लगानी है और शिवलिंग पर चढ़ानी है। यह मनोकामना पूर्ण उपाय है। और चंदन की बिंदी वाला उपाय करने से आपकी सालों साल पुरानी जो मनोकामना जो रुकी हुई होती है वह पूर्ण हो जाती है। ये दोनों उपाय बिल्कुल नए उपाय हैं और यह शिव सोमवार के दिन करने वाले उपाय हैं। अगर यह उपाय आप सोमवार के बाद किसी भी दिन आप देख रहे हैं यह वीडियो मेरा, अगर आप सोमवार के बाद मंगल बुध को भी आप अगर ये किसी भी दिन देख रहे हैं तो आप कोई भी सोमवार को यानी किसी भी सोमवार को आप यह उपाय करके विशेष लाभ प्राप्त कर सकते हैं। जानते हैं पहले विशेष उपाय की ओर।
गुरुजी ने सात बेलपत्र और जल वाला यह उपाय बताया है। यह उपाय करने के लिए आपको सात बेलपत्र की आवश्यकता होगी और एक लोटा जल की आवश्यकता होगी। और ध्यान रहे, बेलपत्र कहीं से भी कटी फटी ना हो और ना ही उसमें छिद्र हो। और डंडी का जो पीछे जो ठूठ होती है वह तोड़ दीजिएगा। बेलपत्र आपको रसोई घर में पानी के स्थान पर रखना है, जहाँ पर आप पीने का पानी भरते हो। घड़ा हो आपके पास, चाहे पीने की बाल्टी हो या फिर आरओ ही क्यों ना लगा हो। अगर आरओ लगा है तो उस पर आप एक कटोरी रख के और उस पर एक पहली बेलपत्र अर्पित कर दीजिए और डंडी का मुख आपकी ओर रहे। शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम नमः शिवाय, या फिर हर हर महादेव बोलते हुए या बेलपत्र आपको अर्पित कर देनी है। पहली बेलपत्र आपको रसोई घर में पानी के हंडे के पास या फिर आरओ के पास एक कटोरी में अर्पित कर देना है। और कई लोगों का यह भी प्रश्न रहा है कि उस बेलपत्र का बाद में हमें करना क्या है। तो दोस्तों, उस बेलपत्र को आपको बाद में जो जब आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाए तो उसके बाद वह बेलपत्र आपको जलाशय में, नदी में आपको विसर्जित कर देना है। इसके बाद उसी कलश से जहाँ पे आपने बेलपत्र अर्पित करी, चाहे वो आरओ आरओ के ऊपर करी हो, चाहे फिर घड़े में करी हो, बेलपत्र घड़े के पास करी हो या फिर बाल्टी के पास करी हो, तो उसी बाल्टी से आपको जहाँ पर आपने बेलपत्र अर्पित करी वही पात्र से आपको एक लोटा जल भर लेना है। उसके बाद आपको छह बेलपत्र लेकर बेलपत्र के पेड़ के नीचे पहुंच जाना है, जहाँ पर आपको दूसरी बेलपत्र बेलवृक्ष के नीचे अर्पित करनी है और डंडी का मुख जो है आपकी ओर रहे। बेलपत्र अर्पित करने के बाद जो कलश, जो पात्र में आप जो जल लेके गए हैं तो उसमें थोड़ा सा जल उस बेलपत्र के ऊपर आपको चढ़ा देना है। पूरा जल नहीं आपको चढ़ाना है, उस लोटे का थोड़ा सा जल आपको उस बेलपत्र के ऊपर चढ़ा देना है। और श्री शिवाय नमस्तुभ्यम या फिर नमः शिवाय या फिर ओम नमः शिवाय का मंत्र जाप करते हुए उसके बाद पांच बेलपत्र आप आपको लेकर शिवालय पहुंच जाना है। तीसरी बेलपत्र आपको अशोक सुंदरी के स्थान पर चढ़ानी है और जिसकी डंडी का मुख आपको जलाधारी की ओर रहना चाहिए। जहाँ से जल नीचे की ओर बहता है तो उस ओर डंडी का मुख, बेलपत्र की डंडी का मुख होना चाहिए। उसके बाद उस बेलपत्र के ऊपर आप थोड़ा सा कलश का जल चढ़ा दीजिए। चौथी बेलपत्र आपको जो है माता के हस्त कमल गोल जो जो शिवलिंग गोल जलाधारी पे जो रखा हुआ है माता के हस्त कमल पर आपको चौथी बेलपत्र रखनी है। और डंडी का मुख जो है अशोक सुंदरी के स्थान की तरफ हो। बाद में उसमें उसमें उस बेलपत्र के ऊपर भी आपको कलश का जल थोड़ा सा चढ़ा देना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम या श्री शिवाय नमस्तुभ्यम या फिर ओम नमः शिवाय या नमः शिवाय का मंत्र जाप करते हुए। छठी बेलपत्र आपको शिवलिंग के ऊपर रखनी है।
और डंडी का भाग जो है आपके ठीक विपरीत हो, मतलब कि जिस ओर आप बैठे हैं तो उसके सामने की ओर डंडी का मुख होना चाहिए। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम हर हर महादेव शंभु या फिर नमः शिवाय या फिर ओम नमः शिवाय मंत्र जाप करते हुए शिवलिंग पर आपको चढ़ा देनी है। छठी बेलपत्र आपको शिवलिंग पर तब तब आपको अर्पित करनी है जब शिवलिंग के ऊपर जो जलाधारी बंधी ना हो। अगर जलाधारी बंधी जहाँ से बूंद बूंद जो पानी नीचे शिवलिंग की ओर टपकता है, जो शिव जी की पांच पुत्रियों के का स्थान है, जया, विषहरा, श्यामली बारी और दे, देव और दौतली और देव, ये पांच पुत्रियों का स्थान है, तो वहां पर आपको टच करानी है बेलपत्र। तो उस पर उसके अंदर कलश में आपको जल थोड़ा सा पात्र में जल भी डालना है। अगर कलश वहां पर नहीं है, जलाधारी नहीं है, तो आपको शिव जी की पांच पुत्रियों का नाम लेते हुए जया, विषहरा, श्यामली बाई, दौतली और देव, पांच पुत्रियों का नाम लेते हुए शिवलिंग पर आपको बेलपत्र चढ़ा देनी है। और शिवलिंग पर बेलपत्र जब आप चढ़ाएंगे तो डंडी का मुख ठीक आपके विपरीत हो। उसके बाद शिवलिंग के ऊपर बेल चढ़ा, बेलपत्र चढ़ाकर उसके ऊपर आपको थोड़ा सा जल उस कलश का लोटे का जो आप घर से लेके गए हैं तो उससे थोड़ा सा आप जल चढ़ा देंगे। और सातवीं बेलपत्र आपको नंदी का पांव जो दाहिना पांव जो ऊपर की ओर उठा होता है तो उसके ऊपर आपको बेलपत्र चढ़ानी है और डंडी का मुख शिवलिंग की ओर हो और वहां पर जल आपको आपको चढ़ा देना है। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम हर हर महादेव शंभु या फिर नमः शिवाय या फिर ओम नमः शिवाय का मंत्र जाप करते हुए बचा हुआ जल जो है आपका जो जल बच जाता है कलश में, तो वो आप शिवलिंग पर वापस पूरा जल अर्पित कर दीजिए और थोड़ा सा जल आपको जल जल के पात्र में लेकर घर को आ जाना है। छठी बेलपत्र जो आप जो जलाधारी के ऊपर जो आपने टच करा के छुआ कर शिवलिंग पर चढ़ाई है, और अगर जलाधारी नहीं बंधी है तो शिवलिंग पर आपको चढ़ा देना है और बाद में जल चढ़ाना है। तो उसको पांच बाद में जो बेलपत्र जो आपकी छठी बेलपत्र है तो वो उसको उठाकर आपको अपने घर पे लेके आना है और कहीं एक सुव्यवस्थित जगह स्थान पर या फिर पूजा स्थल में कोई किताब उताब के अंदर आपको उसको रख देना है। आपके पूजा स्थल में कोई भी पुस्तिका हो, चाहे वो शिव पुराण हो या दुर्गा चालीसा हो या या फिर हनुमान चालीसा हो या फिर आरती की ही किताब क्यों ना हो, तो उसके अंदर आपको रख देनी है वह बेलपत्र। गुरुजी ने कहा कि वह बेलपत्र आपके घर में धन का भंडार खुलने वाली है, यह बेलपत्र आपको संभाल के रखनी है। गुरुजी ने कहा कि यह उपाय आप किसी भी दिन कर सकते हैं, सोमवार या मासिक शिवरात्रि या प्रदोष के दिन या फिर सो, सोमवार के दिन आप यह उपाय करके विशेष लाभ पा सकते हैं। करते हैं दूसरे विशेष उपाय की ओर। गुरु जी ने यह उपाय 108 चंदन की बिंदी वाला बेलपत्र का उपाय बताया था। यह उपाय करने के लिए आपको एक बेलपत्र और एक पीला चंदन की आवश्यकता होगी। गुरु जी ने कहा कि यह उपाय उन लोगों के लिए है अगर जो जिनकी कामना बहुत पुरानी चली आ रही है और पूरी नहीं हुई हो, और उन्होंने कई उपाय कर लिए हो, कई मन्नत कर रही हो, कई जगह माथा टेका हो, लेकिन उनके ये ये कार्य पूरे नहीं हुए तो उन्हें यह उपाय आप अगर ये उपाय करेंगे तो आपको सफलता प्राप्त होगी। आपकी वह कामना कोई भी हो, लक्ष्मी प्राप्ति की हो, कर्ज मुक्ति की हो, गृह दोष की हो या संतान प्राप्ति की हो या विवाह से संबंधित कोई भी मनोकामना हो तो वह आपकी जल्द ही पूरी हो जाएगी। रोग मुक्ति के लिए भी यह विशेष उपाय है। आपको आप यह उपाय कल फाल्गुन मास के सोमवार के दिन करके विशेष ज़्यादा से ज़्यादा लाभ प्राप्त कर सकते हैं। यह उपाय आने वाली महा, महा महाशिवरात्रि को यानी कि 8 मार्च को भी आप यह उपाय कर सकते हैं। आपको एक एक बेलपत्र लेना है और चंदन आपको लेना है, थोड़ा सा गीला कर लेना है एक कटोरी में चंदन आपको, और बेलपत्र के पीछे की जो ठूठ लगी डंडी होती है वो ठूठ को आप डंडी थोड़ी सी तोड़ लीजिएगा और उस ठूठ से आपको चंदन से 108 बिंदी आपको बेलपत्र पर लगानी है और एक बिंदी आप लगाएँगे तो श्री शिवाय नमस्तुभ्यम या फिर नमः शिवाय या फिर ओम नमः शिवाय का मंत्र पढ़ेंगे। फिर दूसरी बिंदी लगाएँगे तो भी आप नमः शिवाय बोलेंगे या श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। ऐसे 108 बार आप बिंदी लगाएँगे और 108 बार आपका मंत्र जाप भी हो जाएगा। अगर आपने पहली बिंदी अगर ओम नमः शिवाय मंत्र जाप करके लगाई है तो आपको पूरी 108 बिंदी 108 बार मंत्र जाप वही एक ही बार एक एक बोलना है। जैसे अगर आपने एक बिंदी लगाई है और श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोला है तो आपको पूरी 108 बिंदी में ही 108 बार श्री शिवाय नमस्तुभ्यम बोलना है। ऐसा नहीं है कि आपने एक बिंदी में बोल दिया मंत्र जाप करा श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, फिर दूसरी बिंदी आपने चार पांच बिंदियां और लगाई तो उसमें बोल दिया श्री हर हर महादेव शंभु, या फिर तीसरी बिंदी लगाई तो आपने बोल दिया श्री नमः शिवाय या फिर ओम नमः शिवाय। तो ऐसा नहीं करना है। जो पहला आप जो मंत्र जाप करेंगे पहली बिंदी से तो वही 108 बिंदी में वही मंत्र एक सा मंत्र जाप आपको करना है। बेलपत्र पर 108 बिंदी लगाने के बाद आपको अशोक सुंदरी माता के स्थान पर वह बेलपत्र आपको छुआनी है। और ध्यान रहे जिस जिस साइड को आपको जिस तरफ को बेलपत्र जैसे शिवलिंग पर चढ़ाई जाती है उस तरफ को आपको बिंदी लगानी है, यानी कि बेलपत्र के चिकने वाले भाग में आपको बिंदियां लगानी है। और वो चिकना वाला भाग में जब बिंदी लगाई और बिंदी वाला भाग अशोक सुंदरी माता के स्थान को टच होना चाहिए। फिर बाद में आपको चढ़ाना नहीं है अशोक सुंदरी के स्थान पे। तब अशोक सुंदरी के स्थान पर आपको बेलपत्र छुआनी है, फिर उठा के फिर वह बेलपत्र माता के हस्त कमल जो कटी भाग है वहां पर छुआनी है। फिर वहां से छुआकर आपको बेलपत्र शिवलिंग पर ऊपर जहाँ से शिवलिंग के ऊपर आपको अर्पित कर देनी है। और ध्यान है डंडी का मुख अशोक सुंदरी के स्थान पर हो और बेलपत्र की बिंदी वाला जो जो भाग है वो शिवलिंग पर टच हो। और अपनी मन की कामना कहते हुए या बेलपत्र चढ़ानी। उसके बाद आपको एक लोटा जल लेकर लेकर उस बेलपत्र के ऊपर आपको चढ़ाना है। और थोड़ा सा जल पात्र में आपको वापस झेल लेना है और उसका आचमन करना है जल का और अपने नैनों से, कंठ से और माथे से लगाना है। ऐसा आप करेंगे तो गुरुजी ने कहा कि आपकी जल्द से जल्द जो पुरानी से पुरानी मनोकामना होगी वह यह उपाय करने से आपकी पूर्ण होगी। और अगर इस वीडियो में मेरे कोई भी जानकारी आपको जरा सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और कमेंट में हर हर महादेव शंभु श्री शिवाय नमस्तुभ्यम या ओम नमः शिवाय जरूर जरूर कमेंट करिएगा। और अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और मेरे चैनल में अगर आप नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक कि कल मिलते हैं फिर नए उपाय के साथ, नई वीडियो के साथ। श्री शिवाय नमस्ते।